नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, हम लोग comics पढ़ रहे थे Maaya mahal और इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस comics को 16 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। पता नहीं क्या समझ रहा है खुद को। हे भगवान, ये तो पत्थरों पर चढ़ी जा रही है, चलो रोको उसे। इधर तांत्रिक सलांस, वो नौजवान अवश्य कोई पुण्य आत्मा है, इसलिए वो Maaya mahal के सम्मोहन से मुक्त है। तो दूसरी ओर बॉर्डर चिमगादरों से बचकर आगे बढ़ चला। उफ, पता नहीं अभी और क्या-क्या भुगतना पड़ेगा। सहसा रोशनी, इसका मतलब सुरंग का रास्ता नज़दीक ही है। इधर खजाने के लालच में अंधी हेलेना, अरे अजगर, बचो हेलेना। हिस। सुधांशु ने हेलेना को धक्का देकर अजगर के मुंह में जाने से बचा लिया। ये क्या बदतमीजी है सुधांशु, मैं ऐसा ना करता तो अब तक वो अजगर तुम्हें हजम कर चुका होता। कहाँ है अजगर? वहाँ तो सिर्फ एक मेहराब भर है। कमाल है, तुम्हें ये पेड़ और उस पर लटका ये अजगर नजर नहीं आ रहा। तभी अचानक, अरे ये कहाँ से प्रकट हुआ? आहा, Maaya mahal, हम तो ये भी खजाना प्रेमी है। ऐ, वो रास्ता कहाँ गया जिससे मैं आया था? फिर चलो जाने दो, मैं तो खजाना तलाशता हूँ। हूँ तो इसका अर्थ हुआ ये Maaya mahal सिर्फ सम्मोहन मात्र है, लेकिन इसका निर्माता। अब मुझे समय गवाए बिना खजाना ढूंढना चाहिए। मिस्टर सलांस जर्नलिस्ट। इधर बॉर्डर एम हेलेना खजाना खोजने में मशगूल थे। अरे ये लड़की कौन है? फिर ए लड़की, कौन हो तुम? मैं हेलेना, और तुम? मैं बॉर्डर हूँ, अंतर्राष्ट्रीय चोर। ओह, तुम्हें खजाना मिला? नहीं, और तुम्हें? मैं तो थोड़ी देर पहले ही अंदर आई हूँ। तो आओ हम मिलकर खजाना ढूंढते हैं, हम फिफ्टी फिफ्टी के पार्टनर होंगे। ओके, मुझे मंजूर है। इधर इंटरपोल के मीटिंग हॉल में विभिन्न राष्ट्रों की टीमें अपराधियों से टकराव के समाप्त विभिन्न राष्ट्रों की टीमें अपराधियों से टकराव के बाद समाप्त हो गई है। लगता है Maaya mahal का रहस्य अब कभी नहीं खुल पाएगा। हाँ, कोई भी विशेषज्ञ वहां जाने को तैयार नहीं है। सर, हमारा सबसे सुयोग्य एजेंट सुधांशु इस मिशन पर काम कर रहा है। Sudhanshu, agent supreme world.
जी हाँ, मुझे उम्मीद है वो अतिशीघ्र इस केस का भांडा फोड़ कर दिखाएगा। हमें भी एजेंट सुप्रीम वर्ल्ड से यही उम्मीद है। सचमुच वो एक सुयोग्य गुप्तचर है। वेस्टर्न टापू पर सुधांशु, ना जाने इस वक्त कहाँ होगा इस माया महल का निर्माता। मैं यहाँ हूँ मेरे मित्र। अगले पल, तुम जो दिखते हो हकीकतन वो नहीं हो। आखिर तुम हो कौन? तुमने ठीक पहचाना हकीकतन तुमने ठीक पहचाना हकीकतन मैं सलांस सुधांशु को कहानी बताने लगा। दूसरी ओर संचार माध्यम अभी भी माया महल को ही निशाना बनाए थे। जो लोग माया महल का रहस्य खोजने गए थे वापस लौटकर चुप बैठ गए या वहां पहुंचने से पहले ही लड़ मरे। तो दूसरी ओर चार्ली मैपलिन मंसूबे बांध रहा था। हम अब मैं देखता हूँ इस माया महल को सहसा जाड़ूंगा। Yes my lord. Yes my lord. तैयारी करो, तुम मेरे साथ चलोगे खजाने की खोज में। शीघ्र ही। पायलट, वेस्टर्न टापू पर पहुंचने में हमें कितनी देर लगेगी? साढ़े तीन घंटे श्रीमान। अगले पल घर। इधर बॉर्डर और हेलेना खजाने की खोज में थे कि सहसा बॉर्डर को ठोकर लगी। अरे क्या हुआ? आ। फिर धड़ाम। आ। क्या हुआ बॉर्डर, चोट तो नहीं लगी? आ, हाँ नहीं। दूसरी ओर सुधांशु, ये ठीक है सलांस, तुम्हें शिवजी ने वरदान दिया, लेकिन ये माया महल बनाने से पहले इस युग के बारे में तुमने नहीं सोचा? तुम्हें सारी विद्याएं तो वरदान में मिली, लेकिन अनुभव तो आम इंसानों के बीच। तुम ठीक कह रहे हो मित्र सुधांशु, तो फिर अपने इस सम्मोहन को समाप्त करो। अभी लो। अगले ही पल। अरे माया महल कहाँ गायब हो गया? सम्मोहन खत्म हो गया। ठीक तभी, ये कौन है? अगले पल, मैं हेलेना हूँ। हाँ, तुम्हें तो मैंने अखबार के ऑफिस में देखा था। मैं बॉर्डर हूँ। Hello border. अब तुम्हारा क्या इरादा है बॉर्डर? हेलेना से विवाह कर शराफत की जिंदगी जीना। और तुम हेलेना, मेरा भी यही इरादा है। हमें सबक मिल गया है। हमारी शुभकामनाएं तुम्हारे साथ है। धन्यवाद। फिर विदा दोस्तों, फिर मिलेंगे। अब तुम्हारा क्या इरादा है मिस्टर सलांस? अब मुझे एक व्यक्ति का इंतजार है। वो देखो आ गया है। गर्र। वो कौन है? अगले पल, अरे ये तो चार्ली मैपलिन है। हाँ, दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति। लेकिन ये यहाँ क्या करने आया है? दौलत बटोरने। लेकिन इसके पास तो बेशुमार दौलत है। हाँ, और लालच भी।
ए, यहाँ एक महल था, वो कहाँ गया? हाँ, वो तो है। अगले पल, लेकिन हमारा हेलीकॉप्टर कहाँ गया? हेलीकॉप्टर महल की छत पर है। सचमुच। ओह, तुम कोई मायावी आदमी लगते हो और यहाँ का खजाना हथियाना चाहते हो, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। झाड़ूंगा, इसे नेस्तानाबूद कर दो। अगले पल झाड़ूंगा ने अपनी कमर में बंधी आरी निकाली और खच। लेकिन फिर, ओह ले, अब तू नहीं बच सकता। झाड़ूंगा सलांस के टक सलांस के टक्कर मारने के लिए भागा, लेकिन लेकिन वो सलांस के शरीर से टकराने की बजाय पार निकल गया और आ और इस बार सर धाएं धाएं, ओह उफ, बस बहुत हो चुका चार्ली मेपलिन, तुम्हें सबक सिखाना ही पड़ेगा। <laughs> अगले ही पल हाथ घुमाते ही नहीं, इतनी जल्दी पस्त हो गए मिस्टर चार्ली, लेकिन अभी मेरा खेल पूरा नहीं हुआ है। ये देखो, सलांस ने अपनी तांत्रिक शक्ति से उन दोनों के कपड़े फाड़ डाले। और आई ये ये क्या, हम भिखारी बन गए। सुबक सुबक, मेरी कोठी, मेरी दौलत। बाबूजी भगवान के नाम पर। अरे डैडी, ये तो चार्ली मैपलिन है। हाँ, वही लालची है, अपने कर्मों की सज़ा भुगत रहा है। न, न, नहीं, मुझे माफ़ कर दीजिए, आपने मेरी आंखें खोल दी। उठो वत्स, चार्ली मेपलिन, तुम्हारा प्रायश्चित ही तुम्हारे गुनाहों की सज़ा है। भगवान, अब अपनी सारी दौलत मैं भलाई के कार्यों में लगाऊंगा। खुश रहो मेपलिन, मेरा आशीर्वाद सदा तुम्हारे साथ रहेगा। फिर जाओ, नया भविष्य तुम्हारा इंतजार कर रहा है। अगले ही पल जूम। अब आप कहाँ जाएंगे सलांस महान? वहीं जहाँ मानव को मेरी ज़रूरत होगी। अच्छा मित्र, अब विदा, मिलते रहना सलांस महान। तुम जब भी पुकारोगे दोस्त, मैं हाजिर हो जाऊंगा। अब ये द्वीप जिसका नाम मैंने सिवाला रखा है, यही मेरा घर है और भटकों को राह दिखाना मेरा उद्देश्य। सलांस महान का अगला कारनामा महान सलांस और भयंकराम। अरे गायब हो गया। इसी के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है। तो आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में लिख करके ज़रूर बताना, और कहानी अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.